नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग practice set 6 सॉल्व करेंगे और जो भी Navodaya vidyalaya prawesh pariksha की तैयारी करते हैं और जो 2023 का एग्ज़ाम देना चाहते हैं या जो जिनको देना है, वो जितने भी मैंने practice set सॉल्व करवाए हैं उन practice set को आप ज़रूर सॉल्व कीजिए, क्योंकि practice set से ही आपको फ़ायदा होने वाला है। और क्वेश्चन बैंक को भी आप सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो हमारे चैनल पर क्वेश्चन बैंक को भी मैं सॉल्व करवाऊंगा और अभी हमारा practice set 6 है। तो अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। जितना ज़्यादा अभी के डेट में आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको फ़ायदा होगा। एक दिन में कम से कम तो 4 सेट 5 सेट ज़रूर सॉल्व कीजिए और उसका एनालिसिस कीजिए। आपका जो गलत होता है उसको आप देखिए कि कहाँ गलत हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, वह कौन सी छोटी से छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में जोड़ने या घटाने पर वह विषम संख्या होगी? तो यहाँ ऑप्शन के अनुसार ही चलेंगे। हमारा ऑप्शन है 0, 4, 2 और 3। 0, 4, 2 और क्या है 3 है। कौन सी छोटी से छोटी संख्या है जिसे किसी सम संख्या में घटा दे? तो कोई भी सम संख्या ले लेते हैं, देखिए 6 ले लेते हैं और 0 घटाएंगे तो 6 ही रहेगा, 4 घटाएंगे तो 2 आ जाएगा, तो सम संख्या हो गया। अगर 2 घटाएंगे तो 4 आएगा, ये भी सम संख्या हो गया। और 6 में से अगर 3 घटाते हैं तो 3 आता है, तो ये भी सम संख्या होगा, यानी कि यही हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए 2। क्वेश्चन नंबर 2 है 46,890 में 4 के स्थानीय मान और अंकित मान में क्या अंतर है। देखिए हमारे पास क्वेश्चन में है छियालीस हज़ार आठ सौ नब्बे, छियालीस हज़ार आठ सौ नब्बे, चार का स्थानीय मान और अंकित मान में अंतर। तो देखिए इसका स्थानीय मान, इस 4 का क्या निकालना है, स्थानीय मान। तो 4 का स्थानीय मान हो जाएगा 4 लिखेंगे और उसके बाद 4 अंक है तो इस पर हम लोग 4 जीरो लगा देंगे, ठीक है। 4 लिख लिए, उसके बाद 4 अंक था, 4 जीरो लगा दिए। और 4 का अंकित मान, तो किसी भी संख्या का अंकित मान जो होता है वह संख्या स्वयं होती है। 4 का 4 ही होगा, 5 का 5 ही होगा, चाहे वह कहीं भी रहे, ठीक है। 5, चार है ना, तो चार का स्थानीय मान कितना होगा, चार। अब इन दोनों का अंतर पूछ रहा है, दोनों का अंतर का मतलब क्या करेंगे हम लोग, घटा देंगे। तो अंतर इसका हो जाएगा, ये दस में से चार जाएगा, छः बचेगा, यहाँ नाइन, यहाँ नाइन, यहाँ नाइन और यहाँ थ्री, तो उनचालीस हज़ार नौ सौ छियानवे इसका सही उत्तर आएगा। ठीक है, आइए देखिए क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन है दो गुने तीन गुने पाँच गुने सात और तीन गुने पाँच गुने सात गुने ग्यारह का मासा क्या होगा। देखिए यहाँ पास दो गुने तीन गुने पाँच गुने सात, पाँच गुने सात, दूसरा जो गुणनखंड करके लाया गया है तीन गुने पाँच गुने सात गुने ग्यारह, इसका मासा निकालना है। तो मासा क्या होता है, मासा एक वैसी संख्या है जो दी गई संख्या को डिवाइड कर दे। तो इसमें मासा निकालने के लिए ना हम लोग कॉमन फैक्टर खोजते हैं। इसमें कॉमन क्या मिल रहा है हम लोगों को, तो कॉमन देखिए ये पाँच तीन मिल रहा है, ठीक है, और ये क्या मिल रहा है, पाँच मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, सात मिल रहा है। तो जो जो मिलता है उसका गुणनफल ही क्या हो जाएगा हमारा मासा आ जाएगा। तो तीन गुने पाँच गुने सात, तीन पचे पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, तो एक सौ पाँच इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। आइए देखते हैं question number four. Question number four है, निम्नलिखित में से कौन एक के बराबर है, कौन एक के बराबर है। तो इसमें हम लोग ऑप्शन नंबर देखते हैं, कौन सा, ऑप्शन नंबर दो देखिए, ऑप्शन नंबर दो एक के बराबर होगा। ऑप्शन के अनुसार इसे सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट एट गुने सात और बटा में वन पॉइंट जीरो और इंटू में फाइव पॉइंट सिक्स, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो एक ही आएगा। कैसे एक आएगा, देखिए यहाँ पॉइंट के बाद कितने अंक हैं, पॉइंट के बाद एक अंक है, तो हम लोग नीचे इसका दस लिखेंगे, है ना, एक पर एक जीरो लिख दिए। यहाँ पॉइंट के बाद एक अंक है तो यहाँ ऊपर में हम लोग क्या लिखेंगे, दस लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से ये पॉइंट इसका ख़त्म हो गया, आठ से कटेगा कितने बार में, सात बार में, सात से कटेगा एक बार, ये वन पॉइंट जीरो है मतलब एक ही है, ये वन पॉइंट जीरो लिखा हो मतलब एक है, दस से दस ख़त्म हो जाएगा तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, एक। बाकी किसी भी ऑप्शन को अगर हम लोग सॉल्व करते हैं तो वो एक के बराबर नहीं होगा। आइए देखते हैं question number five. Question number five है तीन बटा चार भाग तीन बटा चार। देखिए तीन बटा चार भाग तीन बटा चार, तीन बटा चार भाग तीन बटा चार गुना दो गुना दो प्लस तीन बटा दो किसके बराबर होगा? तो तीन बटा चार यहाँ भाग दिया गया है, तीन बटा चार गुना किया गया है दो, तो देखिए सेम संख्या से भाग दिया गया है तो ये कट जाएगा ऐसे ही, तो एक आ जाएगा। एक में दो से गुना करेंगे तो दो हो जाएगा, दो प्लस तीन बटा कितना दो, ठीक है। अगर इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो दो दूनी कितना हो जाएगा चार, और चार और तीन कितना हो जाएगा सात, यानी कि हो जाएगा सात बटा दो इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर पाँच। देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः है, प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत क्या होगा? ठीक है, प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत निकालना है, औसत निकालना है। तो पहली सम संख्या कौन है? दो, उसके बाद की सम संख्या चार, उसके बाद छः, उसके बाद आठ और उसके बाद दस। और इनका औसत निकालना है तो टोटल पाँच संख्याएं पाँच से भाग देंगे, टोटल को जोड़ के पाँच से भाग दे देंगे तो चार छः चार दस दो बारह, बारह आठ बीस, बीस और दस तीस, तीस बटा कितना हो जाएगा पाँच, पाँच इसको डिवाइड करेंगे छः बार में, यानी इनका औसत कितना आ जाएगा छः। क्वेश्चन नंबर देखिए सात। सात नंबर क्वेश्चन है, एक साइकिल सवार तीन मिनट में वन पॉइंट टू किलोमीटर की दूरी तय करता है तो उसकी गति प्रति घंटा क्या होगी? उसकी गति मतलब चाल निकालना है, चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। चाल बराबर होता है दूरी बटा समय। दूरी कितना तय कर रहा है? One point two, one point two और समय कितना ले रहा है? तीन मिनट। चलिए देखिए ये तीन मिनट है तो किलोमीटर प्रति घंटा में हम लोग चाल निकालेंगे, है ना, किलोमीटर प्रति घंटा में। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, भाग दे देंगे साठ से, है ना, तो ये घंटा में चला आएगा। कितना से भाग दे देंगे? साठ से। तो यहाँ से वन पॉइंट टू, ये देखिए इसका मतलब है कि ये बड़ी वाली लाइन है तो यहाँ भाग हो जाएगा तीन बटा साठ। इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा वन पॉइंट टू है तो इसको बारह बटा दस लिख सकते हैं, है ना, पॉइंट के बाद एक अंक है। यहाँ गुना करेंगे, साठ को ऊपर भेज देंगे और तीन को नीचे भेज देंगे, ठीक है। तीन से कट जाएगा ये बीस बार में, दस से ये कट जाएगा दो बार में, तो बारह दूनी कितना हो गया चौबीस, यानी चौबीस किलोमीटर प्रति घंटा आ गया, ठीक है। यहाँ मिनट में दिया गया था इसलिए हम लोग इसको घंटा में चेंज कर लिए, तो घंटा में चेंज करने के लिए साठ से भाग देना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर देखिए आठ। क्वेश्चन नंबर आठ है, चार कलम का मूल्य सोलह पेंसिल के मूल्य के बराबर है, तो छियानवे पेंसिल के बदले में कितने कलम लिए जा सकते हैं? चार कलम का मूल्य सोलह पेंसिल के बराबर है, तो पेंसिल के बदले में कलम लेना है, तो सबसे पहले हम लोग पेंसिल को ही लिखेंगे। ऐसे डायरेक्ट भी बना सकते थे इसको, क्योंकि सोलह पेंसिल, क्योंकि सोलह पेंसिल का मूल्य चार कलम के बराबर है, इसलिए एक पेंसिल का मूल्य किसके बराबर हो जाएगा, तो चार बटा सोलह है ना, चार बटा सोलह कलम के बराबर। इसलिए कितना पेंसिल, इसलिए हम लोगों को छियानवे पेंसिल का दाम, छियानवे पेंसिल में कितना कलम मिलेगा, तो चार बटा सोलह हो गया, गुना कर देंगे छियानवे से, सोलह छक छियानवे, छः चौके कितना हो गया चौबीस, यानी कि हम लोग को मिलेगा छियानवे पेंसिल के बदले में चौबीस कलम, छियानवे पेंसिल के बदले में चौबीस कलम। ये था क्वेश्चन नंबर एट। आइए देखते हैं question number nine. Question number nine है, एक्स का मान क्या होगा यदि एक्स का पाँच परसेंट प्लस पचहत्तर का सोलह परसेंट बराबर सोलह है। एक्स का पाँच परसेंट है तो एक्स का पाँच परसेंट पाँच बटा सौ हो जाएगा, प्लस पचहत्तर का सोलह परसेंट तो पचहत्तर का सोलह परसेंट सोलह बटा सौ हो जाएगा बराबर, ठीक है, बराबर हो जाएगा कितना, सोलह। अब यहाँ से हम लोगों को एक्स का मान निकालना है, तो अगर इसको हम लोग काटते हैं पाँच से तो ये बीस बार में ख़त्म हो जाएगा। इसको अगर हम लोग काटते हैं पाँच से तो पंद्रह बार में, और इसको काटते हैं पाँच से तो बीस बार में, ठीक है। अब इतना ही हम लोग रहने देते हैं इसको, यहाँ से ही एक्स बटा बीस हो जाएगा प्लस इसको बीस ही रहने देंगे, ये अभी और कटेगा लेकिन हम लोग ज़्यादा नहीं काटेंगे ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए ज़्यादा नहीं काटने से। सोलह में पंद्रह से गुना कर लेंगे तो पंद्रह छक्का नब्बे हो जाएगा और पंद्रह इकाई पंद्रह, पंद्रह और नौ कितना हो जाएगा चौबीस, दो सौ चालीस और बटा में कितना बीस, है ना, दो सौ चालीस और बटा में कितना आएगा बीस, ठीक है। यहाँ से बीस बीस है, इधर सोलह है, इन दोनों का एलसीएम लेने की हम लोग को ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि इसका एलसीएम तो बीस ही आएगा, ठीक है। अगर नीचे सेम रहता है तो ऊपर जो लिखा हुआ है जोड़ में तो उसको जोड़ में ही लिख दो, एक्स का एक्स ही होगा और दो सौ चालीस का दो सौ चालीस होगा, इस सोलह बटा कितना आ जाएगा एक आ जाएगा, ठीक है। अब इसको हम लोग यहीं सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए ये एक्स प्लस एक्स प्लस दो सौ चालीस बराबर सोलह गुने बीस कितना हो जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस, है ना। गुना करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई तो तीन सौ बीस हो जाएगा। एक्स का वैल्यू आ जाएगा तीन सौ बीस माइनस दो सौ चालीस, तो यहाँ जीरो आ जाएगा, साठ और बीस कितना अस्सी, यानी कि एक्स का वैल्यू आ जाएगा अस्सी। ठीक है, एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, अस्सी आ जाएगा। ये था क्वेश्चन नंबर नौ। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ten. Question number ten है, एक घड़ी साज ने एक पुरानी घड़ी सतासी में खरीदा, उसकी मरम्मत पर दस रुपया लगाया। देखिए इसका लागत मूल्य निकालिए। लागत मूल्य, क्रय मूल्य तो खरीदा गया, लेकिन लागत मूल्य कुल मूल्य होता है, कितना लगाया गया उसमें, तो खरीदा गया है उस घड़ी को सतासी रुपये में, ठीक है, और उसको मरम्मत पर उसको बनाया गया दस रुपये लगा करके, तो टोटल इसका लागत हो गया संतानवे रुपया। टोटल इसका लागत कितना हो गया, संतानवे रुपया, ठीक है। फिर उसे बेच दिया एक सौ पाँच में, तो विक्रय मूल्य कितना हो गया इसका, विक्रय मूल्य हो गया एक सौ पाँच रुपया। अब लाभ निकाल लेंगे हम लोग, तो लाभ बराबर क्या, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य होता है, या विक्रय मूल्य माइनस लागत मूल्य। तो विक्रय मूल्य माइनस लागत मूल्य भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लागत मूल्य, विक्रय मूल्य कितना हो गया एक सौ पाँच, लागत मूल्य कितना संतानवे, तो कितना रुपये का लाभ हो रहा है उसको, आठ रुपये का लाभ हो रहा है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। प्रेम शंकर किसी बैंक से पंद्रह सौ रुपया उधार लेता है। देखिए पंद्रह सौ रुपया उधार लेता है का मूलधन मतलब है कि वह मूलधन हो गया उसका पंद्रह सौ रुपया, पंद्रह सौ रुपया उधार लेता है। दर कितना परसेंट, ग्यारह प्रतिशत के हिसाब से, और कितने वर्षों में लौटाना है उसको, दो वर्षों में, यानी कि समय हो जाएगा दो वर्ष, ठीक है। तो कुल कितना रकम उसको लौटाना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग क्या निकाल लेंगे, इसमें ब्याज निकाल लेंगे। तो ब्याज बराबर मूलधन गुने समय गुने दर और बटा में कितना सौ। तो मूलधन कितना है पंद्रह सौ, समय कितना है दो वर्ष, और दर कितना है ग्यारह, और बटा में कितना हो जाएगा सौ। ये दो जीरो से दो जीरो खत्म, पंद्रह दूनी तीस, और तीस में ग्यारह से गुना करेंगे तो तीन सौ तीस रुपया, यानी ब्याज आ गया तीन सौ तीस रुपया, है ना। तो मिश्रधन निकाल देंगे हम लोग। मिश्रधन का मतलब है कि कुल कितना रुपया उसको लौटाना पड़ेगा। तो ये मूलधन तो लौटाएगा ही लौटाएगा, और साथ ही क्या लौटाएगा, ब्याज लौटाएगा। तो पंद्रह सौ और तीन सौ कितना हो जाएगा, अठारह सौ तीस रुपया उसको लौटाना पड़ेगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर इलेवन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे शेयर कर दीजिए। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
एक वर्गाकार आंगन का परिमाप 200 मीटर है। देखिए वर्गाकार आंगन है, ठीक है, तो वर्गाकार आंगन का परिमाप दिया गया है। वर्गाकार आंगन का परिमाप कितना दिया गया है? 200 मीटर। तो वर्गाकार आंगन है, इसका मतलब इसका परिमाप होगा चार गुने भुजा। वर्ग का परिमाप यही होता है 200। अगर हम लोग यहाँ से भुजा निकालेंगे तो ये हो जाएगा 200 और बटा में चार, चार से इसको काटेंगे 50 बार में, यानी कि भुजा हो जाएगा 50 मीटर। ठीक है, अब क्या पूछ रहा है इसमें कि उसका क्षेत्रफल ज्ञात करें। क्या निकालना है? क्षेत्रफल। तो अब इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा गुने भुजा या भुजा स्क्वायर। ठीक है, भुजा गुने भुजा, तो भुजा गुने भुजा मतलब 50 गुने 50, तो 50 गुने 50 हो जाएगा 2500। ठीक है, और क्षेत्रफल है तो मीटर स्क्वायर, और हिंदी में लिखेंगे तो वर्ग मीटर, है ना, तो 2500 मीटर स्क्वायर इसका आंसर आएगा। ये था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। Question number thirteen है इस तरह से है, रूट तेरह गुने रूट इक्यासी गुने रूट उनचास गुने रूट सोलह। इतना आसान क्वेश्चन है ये, इसका वर्गमूल हम लोगों को याद होना चाहिए, रूट नौ इंटू रूट फोर। ठीक है, तो इसका वर्गमूल हम लोगों को क्या होना चाहिए? याद होना चाहिए। जैसे ये क्या तेरह है, नहीं नहीं, ये छत्तीस है। ठीक है, यहाँ पास क्या लिखा गया है? छत्तीस। तो छत्तीस का ये वर्गमूल कितना होता है? छः। ये इक्यासी का वर्गमूल कितना होता है? नौ। उनचास का वर्गमूल कितना होता है? सात। सोलह का वर्गमूल कितना होता है? चार। ये नौ का वर्गमूल कितना होता है? तीन। और चार का वर्गमूल कितना होता है? दो। अब जो कटेगा उसको काट देंगे। ऐसे तीन, तीन दूनी कितना हुआ? छः। तो ये छः से ये छः खत्म हो जाएगा। तो नौ से ते तिरसठ, और तिरसठ में चार से अगर हम लोग गुना करते हैं, तिरसठ गुने चार, तो चार तिहाई बारह और चार छक चौबीस, चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि दो सौ बावन इसका आंसर आएगा। कितना इसका आंसर आएगा? दो सौ बावन, ऑप्शन नंबर तीन। ये था क्वेश्चन नंबर तेरह। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह है, एक विद्यार्थी नौ तीस पर सोने के लिए गया तथा प्रातः चार पंद्रह पर जागा, तो विद्यार्थी कितने देर तक सोया? देखिए नौ तीस तक सोया, नौ तीस पर सोने के लिए गया, तो बारह बजे तक उसने कितना सोया? बारह बजे तक कितना सोया होगा? तो अगर हम लोग बारह बजे में से बारह बजे में से नौ तीस क्या करते हैं, घटा देते हैं। इस तरह के बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बारह बजे में से नौ तीस को घटा देंगे तो ये आ जाएगा कितना, दो तीस, ठीक है, यानी दो घंटा तीस मिनट, ठीक है। और दो घंटा तीस मिनट तो सोया, लेकिन बारह बजे के बाद कितना सोया, बारह बजे के बाद जगह है चार पंद्रह पर, है ना, कि जगह है चार पंद्रह पर, मतलब चार घंटा पंद्रह मिनट बारह बजे के बाद सोया, और दोनों को जोड़ लेंगे तो ये पैंतालीस हो जाएगा और चार और दो छः, यानी कि छः घंटा पैंतालीस मिनट, है ना, छः घंटा पैंतालीस मिनट, ठीक है, छः घंटा पैंतालीस मिनट क्या किया होगा, वो सोया होगा। ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। आइए देखते हैं question number fifteen. Fifteen number question है पचास गुने पाँच गुने जीरो पॉइंट जीरो फाइव का मान क्या होगा। देखिए पचास गुने पाँच गुने zero point zero zero point zero five, ठीक है, गुना कर दीजिए। पचास में पाँच से करेंगे, नहीं तो आप पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस पच्चीस कितना हुआ एक सौ पच्चीस, कितना हो गया एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस। यहाँ देखिए एक जीरो था तो यहाँ एक जीरो लगा दिए, ठीक है। अब पॉइंट दो अंक के पहले आएगा। देखिए इसमें गुना करने का क्या नियम है कि पॉइंट को छोड़ करके गुना कर लीजिए। जैसे यहाँ पाँच हो गया, यहाँ पाँच हो गया पच्चीस, और पच्चीस में पाँच से गुना करेंगे या पचास से गुना करेंगे तो आ जाएगा बारह सौ पचास। पॉइंट दो अंक के पहले है तो यहाँ भी पॉइंट दो अंक के पहले होगा, यानी बारह पॉइंट पाँच जीरो अगर है तो वही आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर देखिए सोलह। सोलह, एक घन का किनारा पाँच सेमी है तो उसका घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होगा। देखिए घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है, घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल होता है छः गुने भुजा स्क्वायर, ठीक है, छः गुने भुजा स्क्वायर मतलब छः गुने भुजा गुने भुजा हुआ, तो छः गुने भुजा कितना दिया था पाँच ना, तो छः गुने पाँच, पाँच का स्क्वायर मतलब पाँच गुने पाँच, तो ये हो जाएगा छः पचे तीस और तीस पचे डेढ़ सौ, यानी कि इसका आंसर आ जाएगा एक सौ पचास सेंटीमीटर क्यूब, सेंटीमीटर, अच्छा सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, ठीक है, एक सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर, एक सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर यानी कि एक सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर, है ना, ये सेंटीमीटर स्क्वायर है, इसका मतलब है ये वर्ग सेंटीमीटर है। ये था क्वेश्चन नंबर सोलह। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, चार मीटर पच्चीस सेंटीमीटर का मान सेंटीमीटर में क्या होगा? बहुत आसान क्वेश्चन है, चार मीटर और पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है। इसका मान सेंटीमीटर में क्या होगा? तो चार मीटर चार सौ सेंटीमीटर और पच्चीस मीटर पच्चीस सेंटीमीटर तो जोड़ देंगे, यानी कि हो जाएगा चार सौ पच्चीस सेंटीमीटर इसका आंसर आएगा, ठीक है। ये था क्वेश्चन नंबर सत्रह। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, चार अंकों की लघुत्तम संख्या ज्ञात करें जो पूर्ण वर्ग हो। तो ऐसे प्रश्न में सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, चार अंकों की लघुत्तम संख्या लिखो। चार अंकों की लघुत्तम संख्या कितना हो गया? एक हज़ार। चार अंकों की लघुत्तम संख्या कितना हो गया? एक हज़ार। और ये पूर्ण वर्ग होना चाहिए ना, तो सबसे पहले इसका गुणनखंड निकालेंगे दो से, तो ये पाँच सौ बार में, फिर दो से लगाएंगे तो ये हो जाएगा ढाई सौ बार में, अगर दो से लगाते हैं फिर तो ये हो जाएगा एक सौ पच्चीस, पाँच से लगाएंगे तो पच्चीस, और फिर अगर पाँच से लगाएंगे तो पाँच बार में, ठीक है। अब यहाँ से देखिए एक हज़ार में एक हज़ार है, ठीक है, तो यहाँ <clears throat> दो गुने दो गुने दो गुने पाँच गुने पाँच गुने पाँच, यहाँ से देखिए जिसका स्क्वायर नहीं बनेगा, ठीक है, जैसे इस दो गुने दो मतलब दो का स्क्वायर हो गया, ठीक है, पाँच गुने पाँच मतलब पाँच का स्क्वायर हो गया, और गुना में देखिए ये एक पाँच ऐसे ही छूट गया और ये एक पाँच दो ऐसे ही छूट गया, तो ये इसका भी क्या होना चाहिए, स्क्वायर होना चाहिए, ठीक है। अगर वर्ग निकालने की बात करेगा तो हम लोग क्या करेंगे कि सभी संख्याओं का स्क्वायर होना चाहिए और जिसका स्क्वायर नहीं है उसका हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग क्या करेंगे, स्क्वायर बना देंगे। तो इसका एक है तो इसमें मतलब एक दो और लिख देंगे, ठीक है। इसका पाँच है, ठीक है, तो इसका स्क्वायर बनाने के लिए एक पाँच और लिख देंगे, है ना, इसको पाँच बनाने के लिए एक और पाँच और लिख देंगे। अब हम लोगों को क्या करना है, गुना कितना से करना है, मतलब एक बार दो से किए हैं और एक बार पाँच से किए हैं, तो पाँच दूनी कितना हो गया दस, पाँच दूनी कितना हो गया दस। तो ये सबको अगर हम लोग गुना करेंगे तो यहाँ से ये वाला और एक पाँच को मिला करके हो जाएगा एक हज़ार। तो एक हज़ार में दस से हम लोगों को गुना कितना से करें किया गया है, देखिए यही दो से तो किए हैं हम लोग, ठीक है, तो यानी कि दस से गुना किए हैं, तो एक हज़ार में हम लोग गुना कर देंगे दस से, तो ये हो जाएगा दस हज़ार, यानी सबसे छोटी संख्या। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये दो है और ये कितना है, पाँच है। तो इस प्रश्न को बनाने के लिए हम लोगों को इस मेथड से काम नहीं चलेगा, ठीक है। इसे बनाने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, चलिए यहाँ तक ठीक है, है ना, यहाँ तक हम लोगों का क्या है, ठीक है, दो का स्क्वायर पाँच का स्क्वायर और ये बच गया कितना, दो गुने पाँच, ठीक है, दो गुने कितना बच गया, दो गुने बच गया कितना, पाँच। तो यहाँ से हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर एक हज़ार का एक हज़ार का वर्गमूल निकाल दीजिए आप सीधा, ठीक है, तो इससे इस मेथड से हम लोग आसानी से बना सकते हैं ना, इसको तो हम लोग गुना करके नहीं बना सकते, ठीक है। एक हज़ार का अगर हम लोग निकालते हैं वर्गमूल तो कितना से ये दो जीरो और यहाँ दो अंक पे यहाँ दो अंक पे यहाँ, तो कितना से लगाएंगे, लगाते हैं हम लोग इसमें तीन तिहाई नौ, तीन से लगाएंगे, तीन यहाँ भी, तीन यहाँ भी और तीन यहाँ भी लिखेंगे। तीन जगह पे तीन लिखा हमने, तीन तीन कितना हुआ छः, तीन तीन छः और तीन तिहाई कितना नौ यहाँ लिखेंगे, यहाँ घटाएंगे एक और यहाँ क्या आ जाएगा, डबल जीरो आ जाएगा, क्या आ जाएगा, डबल जीरो। अब यहाँ पास कोई अंक लिखेंगे, ठीक है, और यहाँ पास जो अंक लिखेंगे उसी में उसी से, अगर एक लिखते हैं तो एक से गुना करेंगे, दो लिखेंगे तो दो से, लेकिन दो लिख करके अगर गुना करेंगे तो ये सौ से ज़्यादा हो जाएगा, तो एक में हम लोग एक से करेंगे तो ये हो जाएगा कितना, सिक्सटी वन, ठीक है, ये सिक्सटी वन और वन कितना हो जाएगा, सिक्सटी टू। इधर अगर घटाएंगे तो ये हो जाएगा थर्टी नाइन और यहाँ पास तो वन आएगा ही आएगा। अब देखिए ये इकतीस का स्क्वायर से क्या है, ये बड़ा है, ठीक है, तो अगला जो हम लोगों को मिलेगा, ठीक है, ये जो एक हज़ार है, ठीक है, वो इकतीस का स्क्वायर से क्या है, बड़ा है, तो इससे ये जो पूर्ण वर्ग तो है नहीं, अगला पूर्ण वर्ग कौन होगा, अगला पूर्ण वर्ग जो होगा वो बत्तीस का स्क्वायर होगा। अगला पूर्ण वर्ग कौन होगा, बत्तीस का स्क्वायर, ठीक है, तो बत्तीस का स्क्वायर कितना होगा, मतलब दस सौ चौबीस, यानी सबसे छोटी संख्या कौन है, दस सौ चौबीस ही सबसे छोटी संख्या है, जो क्या है, पूर्ण वर्ग है, ठीक है। इस तरह से इसको हम लोग बनाएंगे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन अधिक कोण त्रिभुज में एक कोण अधिक कोण तथा अन्य दो कोण होते हैं। देखिए उन्नीस नंबर, उन्नीस नंबर में एक कोण क्या है, अधिक कोण है, ठीक है, एक कोण क्या है, अधिक कोण है, तो अधिक कोण का मतलब होता है नब्बे डिग्री से अधिक, नब्बे डिग्री से अधिक, ठीक है, नब्बे डिग्री से क्या होता है, अधिक। जब एक कोण नब्बे डिग्री से अधिक होगा तो अन्य दो कोण होगा वो नब्बे डिग्री से क्या होगा, छोटा होगा। तो नब्बे डिग्री से जो छोटा कोण होता है उसको हम लोग बोलते हैं न्यून कोण। क्या बोलते हैं उसको, न्यून कोण। नब्बे डिग्री से छोटा दोनों कोण क्यों होगा, क्योंकि ये नब्बे डिग्री से जब अधिक होगा तो अगर हम लोग तीनों कोनों को देखें त्रिभुज का तो 180 डिग्री होना चाहिए। तो 180 में से अगर हम लोग 90 घटाते हैं तो कितना डिग्री आएगा, 90 डिग्री आएगा। तो इसी 90 डिग्री में तो ये दो न्यून कोण होना चाहिए, है ना, दो कोण होना चाहिए। तो ये दोनों कोण क्या होगा, जब छोटा होगा तभी क्या होगा, ये जब दोनों कोण छोटा होगा तभी हम लोगों का त्रिभुज कंप्लीट हो पाएगा। तो दोनों कोण कैसा होना चाहिए, न्यून कोण होना चाहिए। अगला है, अगला क्वेश्चन देखिए 20 नंबर लास्ट क्वेश्चन है, सोलह चौबीस छत्तीस छियालीस, सोलह चौबीस छत्तीस, एक मिनट छत्तीस नहीं यहाँ चौंतीस होगा, ठीक है, क्वेश्चन में गलत दिया गया है। सोलह चौबीस चौंतीस छियालीस और यहाँ पास क्या होगा, तो हम लोग क्या देख रहे हैं इस प्रश्न में कि यहाँ से सोलह आठ जुटा है, यहाँ से कितना दस, यहाँ से कितना बारह, तो यहाँ से कितना होगा चौदह होगा। तो छः और चार कितना हो जाएगा दस, और चार और एक पाँच और एक कितना हो जाएगा छः, यानी कि इसका आंसर कितना आ जाएगा साठ। तो इस तरह से हम लोगों ने छः practice set कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अगर आपने उन प्रैक्टिस सेटों को नहीं देखा है तो आप उन्हें जा कर के देखिए और उसका सॉल्यूशन कीजिए, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, नहीं तो ऐसे सिलेक्शन नहीं होगा। आप अभी से ज़बरदस्त तैयारी में लग जाइए। तो अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे शेयर कीजिए। Thank you.